नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Aasan Pal में। आज के इस एपिसोड में आप देख रहे हैं कि इमली रखी हुई है। ये वही इमली है जिसका नाम लेते ही हमारे मुँह में पानी आ जाता है, पानी रसने लगता है। ये बहुत खट्टी होती है और बहुत मीठी भी होती है, यानी खटमीठी भी होती है और मीठी भी होती है और इसके कई सारे व्यंजन बनते हैं। इसको साल भर सुरक्षित रखने के लिए मैं आपको एक बहुत अच्छी देसी पुराना और सरल उपाय बताने वाली हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है कि जितनी इमली सुरक्षित रखना है उतने के लिए आप इसके छिलके निकाल लीजिए। देखिए छिलके इस तरह से निकलते हैं, आप चाहें तो इसको फोड़ कर भी छिलके निकाल सकते हैं। ये देखिए, ये सारी इमली के छिलके निकल चुके हैं। अब इसके अंदर बीज है, बीज को निकालना भी बहुत ज़रूरी होता है। यदि आप बीज रहने देंगे तो फिर अंदर से कीड़े लग जाएँगे, इसीलिए इसको सुरक्षित रखने के लिए बीज निकालना बहुत ज़रूरी है। आप चाहें तो सिलबट्टे की मदद भी ले सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसके सारे बीज निकाल लिए हैं। अब ये अच्छी तरह से सुरक्षित है। आप चाहें तो इसके छोटे छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल Aasan Pal को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप जल्दी से जल्दी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। आप चाहें तो छोटे टुकड़े करें या ना करें, ये आपके ऊपर है, लेकिन आपको इस तरह से एकदम से साफ़ सुथरा कर लेना है। ये सांभर में भी आप यूज कर सकते हैं। साल भर आप चटनी बना सकते हैं, इसकी मुरब्बा अचार कुछ भी बना सकते हैं, या चाट फुल्की के लिए भी आप इमली का यूज करते ही करते हैं। तो साल भर सुरक्षित रहना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसके लिए मैं बहुत ही पुराना देसी आपको आइडिया बता रही हूँ। आपके लिए क्या करना है, इस तरह से आप साफ़ करने के बाद थोड़ी सी पानी का आप किंछा लगाइए। हमें थोड़े से छींटे मारना है, ज़्यादा पानी से वॉश नहीं करना है इसको, हल्का हल्का सा बस एक ही बार इसको छींटा लगा दिया है। अब इसको मिक्स करना है। मिक्स करने से ये सॉफ्ट हो जाएगी और जब तक ये सॉफ्ट नहीं होगी जब तक इसमें नमक एब्जॉर्ब नहीं होगा। तो हमें इस तरह से पाँच मिनट तक इसको मिला लेना है। अब देखिए काफ़ी हद तक ये मुलायम हो गई है। अब हमें क्या करना है कि हमारा जो खाने वाला किचन का नमक होता है तो हमें लगभग, ये देख रहे हैं आप, एक चम्मच और एक चम्मच और, यानी ये दो चम्मच के लगभग हमने इसमें नमक लिया है। तो ये भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे से मसल मसल के मिक्स करना है ताकि जहाँ बीज था वो अंदर वाले पोर्शन में भी अच्छे से नमक पहुँच जाए और बाहरी परत में भी अच्छे से नमक लग जाए। हमने थोड़ा सा पानी किंचा था, इसकी वजह से ये सॉफ्ट हो गई है और इसमें नमक अच्छे से मिल जाएगा, इसमें अवशोषित हो जाएगा। तो इस तरह से आप देखिए ये कितनी अच्छे से मिक्स हो गए हैं इसका नमक। यदि आप इसमें पानी की छींटे नहीं लगाते तो ये नमक इसमें अच्छे से मिक्स नहीं होता। अब इसके बाद आपको थोड़ी देर तक पाँच दस मिनट तक इसको धूप में रखना है और आप एयर टाइट डिब्बा में रख दीजिए। तो ये साल भर के लिए आप एक साल तो एक साल दो साल तक के लिए आप सुरक्षित इसको रख सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए। अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।